दोस्तों, इस वीडियो में हम हिंदी टीवी इंडस्ट्री के एक most popular TV show Shaka Laka Boom Boom के स्टार कास्ट के बारे में बात करेंगे। इसमें एक संजू का किरदार था और वो अपनी मैजिक पेंसिल से कुछ भी ड्रॉ करता तो वो रियल में आ जाता। तो चलिए हम shakalaka boom boom के स्टार कास्ट के बारे में जानते हैं कि वह बच्चे 19 साल बाद कैसे है। सबसे पहले बात करते हैं Kinshuk Vaidya की, जिन्होंने संजू का रोल किया था। किंशुक ने चार साल से ही मराठी मूवी में काम करना शुरू कर दिया था। किंशुक ने सुना येती खरा, धांगड़ धिंगा जैसी मराठी मूवी में काम किया है। इसके बाद उन्हें shakalaka boom boom में संजू का रोल मिला और इसी साल एक बॉलीवुड मूवी राजू चाचा में राहुल का रोल किया। इसके बाद किंशुक ने उषा प्रवीण गांधी कॉलेज से मास मीडिया की पढ़ाई की और अपनी पढ़ाई पूरी होने के बाद किंशुक ने एक रिश्ता साझेदारी का में आर्यन का रोल किया। 2018 में आकाश का रोल किया वो अपना सा टीवी सीरियल में। Then Arjun का रोल किया इन करण संगिनी में। अब बात करते हैं हंसिका मोटवानी एज करुणा। हंसिका का करियर shakalaka boom boom से शुरू हुआ। इसके बाद उन्हें देश में निकला होगा चांद टीवी सीरियल में एक्ट किया और इसके लिए उन्हें फेवरेट चाइल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। हंसिका ने सोनपरी, करिश्मा का करिश्मा जैसे टीवी शोज में काम किया। 2003 में हंसिका ने चार मूवी में काम किया, जिसमें कोई मिल गया भी थी। आज हंसिका साउथ इंडस्ट्री में मोस्ट पॉपुलर एक्ट्रेस है। हंसिका ने देश मधुरु तेलुगु मूवी में लीड रोल किया, जिसके लिए उन्हें Filmfare award for best female debut से सम्मानित किया गया। इसके बाद हंसिका ने बहुत से तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी मूवी में काम किया। मूव करते हैं नेक्स्ट कास्ट पे। सैनी राज, जिन्होंने रितु का रोल किया। रितु वो कैरेक्टर है जो संजू के गैंग में थी और टफ कॉम बॉय का रोल करती थी। सैनी राज आज एक्टर के साथ राइटर और असिस्टेंट डायरेक्टर भी काम करती है। सैनी राज ने एज अ स्क्रिप्ट राइटर बहुत से अवार्ड भी जीते हैं फॉर ट्रैफिक सिग्नल और डरना ज़रूरी है। सैनी राज को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं as a stand up comedian. Next Adnan AP as Jaggu. Adnan ने अपना acting career Shakalaka boom boom से शुरू किया। इसके बाद अदनान ने शरारत टीवी शो में काम किया और यह शो उनके एक्टिंग करियर का लास्ट शो था।
अदनान ने अपना एक्टिंग करियर छोड़ दिया और अब वह दुबई में एडवर्टाइजिंग कंपनी में काम करते हैं। अब बात करते हैं मधुर मित्तल एस टीटू। Shakalaka boom boom में आने से पहले मधुर ने चमत्कार और दस्तक जैसी मूवी में काम किया। मधुर ने 1990 में वूगी वूगी कंपटीशन जीता। इसके बाद उन्हें shakalaka boom boom में कास्ट किया गया। मधुर को सबसे ज़्यादा फेम सलीम के रोल में मिला इन स्लम डॉग मिलीनियर और इसके लिए उन्हें बहुत से अवार्ड भी मिले। मधुर ने मिलियन डॉलर आर्म में भी काम किया। मधुर ने आखिरी बार 2007 में हिंदी मूवी मात्र में काम किया। नेक्स्ट रीमा एस संजना। रीमा ने अपना acting career Shakalaka boom boom से शुरू किया। रीमा ने ना आना इस देश लाडो, दो दिल एक जा, भारत का वीरपुत्र महाराणा प्रताप और यम किसी से कम नहीं जैसे बड़े टीवी शोज में काम किया। नेक्स्ट आदित्य कपाड़िया एस झुमरू भैया। आदित्य ने अपना career as a child actor इधर उधर और जस्ट मोहब्बतें से शुरू किया। उन्होंने जानवर मूवी में भी काम किया। इसके बाद उन्हें shakalaka boom boom में कास्ट किया गया। shakalaka boom boom के बाद आदित्य ने आहट, अदालत और ट्विस्ट वाला लव जैसे टीवी शोज में काम किया और आदित्य अभी यूट्यूब पर टेक रिव्यूज़ करते हैं। सो गाइज़, ये थी shakalaka boom boom की पूरी स्टार कास्ट। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए जो shakalaka boom boom के फैंस रह चुके हैं।